और ब्रेक के बाद एक बाद फिर आप सभी का बहुत स्वागत है रुक करेंगे खब रुका उत्तर प्रदेश उत्राखन की सीमा से सटे कालागर इलाके में रहने वाले सुरेश बाजार से अपने घर जा रहे थे तो झाडियों से निकल कर एक जंगली हाती ने सुरेश के उपड़ा कर दिया हाती का हमला इतना जबर्दस था कि सुरेश ने मौके पर ही दम तोड़ दिया सुरेश के परिजनों को जब इस बात का पता चला तो परिवार सहीद पूरे इलाके में देहशत का महल पैदा हो गया अब परिजनों ने जिला प्रशासन से गुहार लगाई है कि उनको सुरेश की मौत का उच्चित मौपजा दिया जाए वह एक हाथे का वीडियो भी सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है अनुमान लगाया जा रहा है कि हो सकता है कि ये वही हाथी हो जिसने सुरेश को मौत के घाट उता रहा है पुलिस ने सुरेश के शर्व को कबजे में लेकर पोस्मार्टम के लिए भीज दिया और आगी की कारवाई शुरू कर दी है बिजनौर के तस्वीरे आप देख रहे हैं जोहां पर जंगली हाती का आतंक जो है वो देखने की निला है जोहां पर जंगली हाती के हमले से एक यूवक ने दम तोड़ दिया है परिवार करो रोकर बुरहाल है साथी परिवार का कहना है कि उन्हें उचित मुआफजा इसी विशेव में रेंजर साफ से बात करी गई उन्हें का जो भी मुआफजा इनके लिए बनेगा वह मुआफजा इनको दिया जाएगा और हम अपनी दुप से पूरे प्रियास करेंगे कि इनको उचित मुआफजा दिलाएगा दो दो जार वाइस को नई कालोनी कालागड कि निवासिस की बिजेंदर सिंगी द्वारा सुचना दी गई खाना पर कि उसके चाचा को हाती के द्वारा काहिल करने से मिर्ती हुआ इस सुचना पर मैं एसो मिर्श कुमार मैं फोस के भटनास्तल को राया मिर्तक के सव को कज़े में लेकर प्याइब होती पोड़वार भ कि यह एक था जा झाल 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 झाल